आठ साल का बच्चा बना सीरियल किलर लोगों को मारने में आता है मज़ा आप तक कर चुका है इतनी कत्ल वैसे तो आपने आज तक बहुत सारे सीरियल किलर का नाम सुना होगा लेकिन क्या आपने कभी किसी ऐसे सीरियल किलर का नाम सुना है जिसकी उम्र सिर्फ आठ साल हो इसे लोगों को मारने में बहुत मज़ा आता है। पैदा हुआ अमरजीत शकल से जितना मासूम लगता है हरकते इसकी उतनी ही कातिल है। महज आठ साल की उम्र में अमरजीत ने तीन लोगों के हत्या कर दी थी। बता दें की अमरजीत अपने परिवार के साथ बेगुसराय के मुसहरी में रहता था और उसके पिता किसी तहह से मज़दूरी करके अपने बीवी बच्चों का पेट पालते थे। इसी मिनी सीरियल किलर का खौप पूरे इलाके में ऐसा रहा है कि सभी इसके नाम से भी डरते हैं। लगातार तीन हत्याई करने के बाद ये पुलिस की नजर में आया था। इस सीरियल किलर के बारे में सबसे आज बात ये है कि इसके शिकार सिर्फ छोटे बच्चे बने है वो भी ऐसे जो अभी मेहज कुछ दिन के ही थे। अपनी ही बहन के हत्या। आपको बता दे मिनी सीरियल किलर के नाम से मशूर बेहार बेगुसराय का ये लड़का अमरजीत अपनी ही बहन का कातिल है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सबसे पहले इस लड़के ने अपने ही गवन की एक मातर छे महीने की बच्ची का पत्थर मार कर कदल कर दिया। इस घटना के कुछी दिनों के बाद उसने अपनी ही एक साल की बहन का कर दिया। जब अमरजीत के घरवालों को इस बारे में मालूम हुआ तो पहले तो उन्होंने इस बात को सबसे छिपा करके रखा लेकिन जब इस मिनी सीरियल की लड़े एक मस्क आदमी की हत्या कर दी तब जाकर पुलिस छानबीन में अमरजीत का नाम सामने आया पुलिस ने जब पूछताच में इस लड़के से खून करने के कारण के बारे में पुछा तो उसने बताया कि उसे लोगों को मारने में मजा आता है और इसलिए वो किसी को भी बेहरहमी से माच देता है पुलिस हिरासत में लेने के बाद इस बच्चे को चाइल्ड रिमांड ग्रह भेट दिया गया जहां मनोवे ग्यानिकों ने जब इसका जाज किया तो पता चला कि अमरजीत किसी मानसिक बिमारी का शिकार है जिसका नाम है कंड़क्ट डिसॉर्डर इसलिए ये इस तरह की हरकते करता था क्योंकि इसे अच्छे बुरे की समझ नहीं थी